हेलो फ्रेंड्स, आज हम O2 tablet के बारे में बात करेंगे। O2 tablet हमारे बॉडी में होने वाले bacterial infections, parasitic infections, lower respiratory tract infections, soft tissue infections जैसे को ठीक करने में बहुत ही मददगार साबित होता है। इसके अलावा यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस को भी ठीक करने में मदद करता है। यहाँ कुछ इन्फेक्शंस के कारण हमारे बॉडी में Loose Motion होने की शिकायत होती है। इस O2 tablet को लेकर आप उससे बहुत ही जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। O2 tablet दो प्रकार के एंटीबायोटिक्स कंपोजिशन से बना है। Ofloxacin यहाँ पर 200 mg के मात्रा में शामिल है एंड ornidazole जो कि 500 mg के मात्रा में यहाँ शामिल है। ये दोनों एंटीबायोटिक कंपोजिशन हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होते हैं और किसी भी तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ये दूर करते हैं। O2 tablet के बारे में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे, तो आप हमारे वीडियोस पे बने रहे। स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं दिनेश अग्रवाल आज आपके सामने एक न्यू मेडिसिन के रिव्यूज लेकर आया हूं। आज हम जानेंगे O2 tablet के बारे में। O2 tablet एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो कि दो एंटीबायोटिक ड्रग से बना हुआ है, जो कि हमारे बॉडी में bacterial infections, urinary tract infections, lower respiratory tract infections और सॉफ्ट टिश्यू infection जैसे ट्रीटमेंट में काम में लाया जाता है। आज हम O2 tablet के बारे में जानेंगे। आज हम O2 tablet के Benefits, उसके यूजेस और उसके side effects के बारे में जानेंगे। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, भूलिएगा नहीं। जनरली O2 tablet हम लूज मोशंस को ठीक करने के यूज़ में लाया जाता है। लूज मोशंस जो कि हमारे बॉडी में किसी भी bacterial infections, urinary tract infections, lower respiratory tract infections या पैरासाइटिक infection से होते हैं। O2 tablet दो एंटीबायोटिक ड्रग से बना हुआ है जो कि हमारे बॉडी में ट्रांसक्रिप्शन, रेप्लिकेशन और डीएनए को रिपेयर करता है। आगे हम जानेंगे O2 tablet को कौन सी कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मेटली फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी इसे मैन्युफैक्चर करके देती है। आगे हम बात करेंगे O2 tablet के कॉम्पोजिशन के बारे में। तो आप देख सकते हैं Ofloxacin and ornidazole tablets. यहाँ आप देख सकते हैं Ofloxacin जो कि 200 mg मात्रा में यहाँ अवेलेबल है, ornidazole जो कि 500 mg के मात्रा में यहाँ अवेलेबल है। यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ Ofloxacin और ornidazole एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एंटीबायोटिक है जो कि हमारे बैक्टीरियल ग्रोथ को, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस को और पैरासाइटिक infection जैसे प्रॉब्लम्स को ठीक करते हैं और बहुत जल्दी हमारी बॉडी को रिपेयर करते हैं। आगे हम इसके पैकेजिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं एक ब्लिस्टर में आपको टेन टैबलेट्स देखने को मिल जाएंगे।
उसके बाद हम इसके एमआरपी की बात करें तो आप देख सकते हैं, ये आपको वन सिक्सटी फोर रुपीज़ फिफ्टी पैसा में किसी भी मेडिकल शॉप या फार्मेसी में अवेलेबल मिल जाता है। ये एक बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन है जो कि इजीली हमें किसी भी मेडिकल शॉप या फार्मेसी में मिल जाता है। O2 tablet आपको बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आसानी से मिल जाता है। आगे हम इसके Benefits की बात करें तो आपको बताना चाहूँगा, यह हमारे लूज मोशंस को कंट्रोल करता है, जिससे कि हमारे बॉडी फंक्शंस हमेशा ठीक रहे। जनरली O2 tablet हम आमतौर पर Loose Motion को ठीक करने के यूज़ में लाते हैं। Loose Motion जो कि हमारे बॉडी में किसी भी bacterial infections, urinary tract infections या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक infections या पैरासाइटिक infections के दौरान होता है। O2 tablet एक दो एंटीबायोटिक ड्रग से बना हुआ है जो कि हमारे बॉडी के ट्रांसक्रिप्शन, रेप्लिकेशन और डीएनए को रिपेयर करता है, जिससे कि हमारे शरीर में हो रहे infections और लूज मोशंस को भी बहुत जल्दी ट्रीटमेंट करता है और उससे हमारे बॉडी को सुरक्षित रखता है। और ये दोनों ही कॉम्पोजिशन हमारे लूज मोशंस और जो भी infections हमारे बॉडी में हो रहे हैं उनको ट्रीटमेंट करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और हमारे बॉडी फंक्शंस को ठीक से वर्क करने में मदद करता है। अक्सर हम मार्केट में किसी भी प्रकार के जंक फूड खा लेते हैं, ये infections उसी से होता है जो कि हमारे लूज मोशंस और भी बैक्टीरियल infection से होते हैं। हमें लूज मोशंस अक्सर होते हैं क्योंकि कुछ बैक्टीरियल infections हमारे बॉडी में एंटर हो जाते हैं, जिससे हमें लूज मोशंस की शिकायत होने लगती है। आगे हम इसके side effects के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं, वैसे तो इस मेडिसिन के side effects बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। O2 tablet को रिकमेंडेड डोज के हिसाब से ही लेना चाहिए। इस टैबलेट के ओवरडोज हमें साइड इफ़ेक्ट दिखा सकते हैं और गलत तरीके से यूज़ करते हैं तो भी हमें साइड इफ़ेक्ट दिखा सकते हैं, जो कि वोमिटिंग हो सकते हैं, जी मचलना हो सकता है, सर घूमना हो सकता है, टेस्ट में चेंजेस हो सकते हैं और पेट में दर्द हो सकते हैं। इसलिए आपको हर मेडिसिन को सही डोज में लेना चाहिए और इसके सही डोज आपको पता होना चाहिए। इस मेडिसिन को आप सुबह एक टैबलेट खाने के बाद ले सकते हैं और एक टैबलेट रात को खाना खाने के बाद ले सकते हैं। आप इस मेडिसिन के साथ अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। आशा करता हूँ आप सभी को मेरे वीडियोस पसंद आए होंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए। Thank you. मिलते हैं अगले वीडियोस में।